आप सुन रहे हैं विविध भारती। पिटारा। पिटारा में आज Sehatnama.
Sehatnama कार्यक्रम सुनने वालों को राजेंद्र त्रिपाठी का नमस्कार। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस कार्यक्रम में और आज हम फिर से हाजिर हैं एक नया विषय लेकर और एक नए विशेषज्ञ के साथ। दोस्तों, आज के इस कार्यक्रम में मुंबई के सुप्रसिद्ध त्वचा रोग विशेषज्ञ डॉक्टर Ajay kedia जी को हमने आमंत्रित किया है हमारे स्टूडियो में Sehatnama कार्यक्रम में और आज का विषय है त्वचा रोग पर चर्चा। तो डॉक्टर साहब, विविध भारती के स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है Sehatnama कार्यक्रम में।
धन्यवाद राजेंद्र जी।
डॉक्टर साहब, आज का जो हमारा विषय है, जिक्र हो रहा था प्रोग्राम शुरू करने से पहले भी आपसे कि त्वचा रोगों पर चर्चा। त्वचा रोगों में कई रोग शामिल होते हैं आपके मुताबिक और सुनने वालों के मुताबिक, और जो भी त्वचा रोग से ग्रसित होते हैं वो चिकित्सक के पास जाते हैं। लेकिन आज के हमारे इस प्रोग्राम में प्रमुख चर्चा किन विषयों पर हम करने वाले हैं?
हम लोग आज हर्पीज पर डिस्कशन करेंगे, सोराइसिस पर करेंगे, एक्ने और थोड़ा बहुत फंगल इन्फेक्शंस पर आ, बात करेंगे।
बहुत अच्छी बात बताई आपने, और ये प्रमुख रोगों में आपने शुमार किए हैं। और हर्पीस की जहाँ तक बात है, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे ये हर्पीस क्या है?
हर्पीज एक वायरस इन्फेक्शन है जो बाय इटसेल्फ सिर्फ जब आप हर्पीज बोलते हो तो उसके कोई मायने नहीं है।
हम्म हम्म।
इसके टाइप्स होते हैं। हर नाम का जैसे एक नाम एक उपनाम होता है, तो वैसे हर्पीज में एक डिजीज़ होता है जिसको हर्पीज सिम्प्लेक्स इन्फेक्शन कहते हैं और एक डिजीज़ होता है जिसको हर्पीज जोस्टर कहते हैं।
ओ।
ये दोनों वायरस इन्फेक्शन है, लेकिन दोनों की वायरसेस अलग है, दोनों के होने के तरीके अलग है, दोनों के जो डिजीज़ प्रोसेस है, जो उसके प्रोग्नोसिस है, उसके ट्रीटमेंट्स है, वो थोड़े अलग अलग पैरामीटर्स पर चलते हैं। तो सिर्फ हर्पीज बोलने से जैसे बहुत गलत मान्यता है पेशेंट में, जैसे ही हम लोग डायग्नोसिस बोलते हैं हर्पीज, वो लोग एकदम डर जाते हैं, तो ऐसा नहीं है। तो पहले ये समझना है कि आपको कौन सा हर्पीज इन्फेक्शन है।
हम जानना चाहेंगे कि कितने प्रकार के हैं, कि जैसे आपने बताया कि आम व्यक्ति इसका नाम सुनते ही घबरा सा जाता है, तो किस वायरस से ये होते हैं उसके बारे में ज़रा प्रमुख रूप से बताइए।
हाँ जी, मेनली दो प्रमुख हर्पीज इन्फेक्शन होते हैं। एक होता है हर्पीज सिम्प्लेक्स इन्फेक्शन और एक होता है हर्पीज जोस्टर इन्फेक्शन, जिसके दो प्रकार होते हैं H S V one H S V two.
हम्म।
अक्सर H S V one non genital areas में होता है और H S V two genital area पर होता है, लेकिन उलट पलट हो सकती है। एच एस वी वन ज़्यादातर पर्सनल कांटेक्ट से होता है, जैसे म्यूकस मेम्ब्रेन के संबंध में आना, लिप्स पर क्रैक्स है और उस समय इन्फेक्शन हो तो आ, होना, और एच एस वी टू शारीरिक संबंध के ज़रिए होता है। जिसे एक्टिव इन्फेक्शन है एच एस वी टू यानी हर्पीज जेनाइटलिस कहते हैं हम लोग, तो जब वो इन्फेक्शन रहते वक्त, मतलब जब उसे फोड़े या जख्म है उस समय जब स्त्री से संबंध करते हैं तो वो वायरस ट्रांसफ़र हो जाती है।
हम्म।
और ये हर्पीज की वायरस ऐसी है, दोनों H S V herpes simplex virus भी, हर्पीज जोस्टर वायरस भी, ये एक बार चमड़ी पर होने के बाद ये in short herpes virus nerve tissue में छुप के रहने में ये सक्षम है।
हम्म।
तो भविष्य में जैसे ये हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस है, फिर से ये री अटैक जैसे बोलते हैं, रिलैप्स बोलते हैं, कि रीएक्टिवेट होके चमड़ी पर वापस इन्फेक्शन कर सकती है। तो आपका भले ही संबंध एक बार हो और आपको हर्पीज हो गया, लेकिन रिकरेंट अटैक्स बार बार हो सकते हैं,
अच्छा, ये फिर से उभर सकते हैं।
उभर सकते हैं।
अच्छा, इसके जो कोई ख़ास ट्रिगर फैक्टर्स होते हैं क्या?
हाँ जी, जैसे एक थोड़ा और मैं पहले हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस पर बताना चाहूँगा। इसमें जब फर्स्ट इन्फेक्शन होता है, जिसे हम प्राइमरी इन्फेक्शन कहते हैं, उस समय थोड़ी सी पेशेंट को दिक्कतें बोलो या तकलीफ बोलो ज़्यादा होती है, लेकिन जैसे जैसे प्राइमरी अटैक के बाद अगर उसे रिकरेंट अटैक्स होते हैं पेशेंट को, तब उसके सिम्टम्स कम होते जाते हैं, लेकिन जितनी बार ये रिकर होता है तो उतना पेशेंट को थोड़ा सा, जैसे खास करके जेनाइटल इन्फेक्शंस में उसे मानसिक तनाव ज़्यादा होता है, क्योंकि ये क्यों रिकर हो रहा है, क्या हो रहा है।
हम्म हम्म।
और आजकल जैसे हर चीज़ नेट पर अवेलेबल है, तो ये जब पेशेंट को जैसे ही डायग्नोसिस दिया जाता है तो जितनी बीमारी उसे तकलीफ नहीं देती है, उतना वो बीमारी का ज्ञान जो वो नेट पर लेता है, फिर उसे अलग अलग विचार आने लगते हैं और वो डिप्रेशन में जाता है।
ओ हो हो! देखिए ये आपने बड़ी गंभीर बात की है कि बिना किसी परामर्श के स्वयं ही वो मेडिकेशन की बात सुन लेता है, जान लेता है, पढ़ लेता है और गलत विचार उसके दिमाग में भ्रम फैला देते हैं।
और फिर और फिर वो बस डर में जीता है।
हम्म।
तो जैसे आपने ट्रिगर फैक्टर्स की बात की, तो उसमें स्ट्रेस एक बहुत बड़ा ट्रिगर फैक्टर है।
हम्म।
तो प्राइमरी अटैक होने के बाद कुछ बातें हैं जैसे कि स्ट्रेस होना, फिजिकल ट्रॉमा होना, तो जैसे जेनाइटल इन्फेक्शंस में संबंध रखते वक्त भी काफ़ी घर्षण होता है, तो वो भी एक फिजिकल ट्रॉमा कहलाता है। फिर सनबर्न यानी ज़्यादा धूप में निकलना, खास करके औरतों को मेंसेस के दौरान, रजोधर्म के दौरान ऐसे अटैक्स बहुत कॉमनली वापस हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जो हर्पीज लिप्स पर होता है, जिसे हमें हर्पीज लेबियालिस कहते हैं, जो इसका ही टाइप है, जैसे मैं कह रहा हूँ H S V one type, तो वो जब कभी फीवर होती है या कोई और सिस्टमिक इन्फेक्शन होता है, जैसे कि समझो टाइफॉइड, मलेरिया, निमोनिया, कोई फीवर के टाइम पर होठों पर छोटी फुंसियाँ आना, जिसे हम लोग बहुत बार कोल्ड सोर्स कहते हैं, तो फीवर और सिस्टमिक इन्फेक्शंस खुद एक ट्रिगर है।
हम्म। हम्म।
और इसमें कुछ अमुक डिजीजेज है जिसमें जब ये बीमारी रहने पर अगर हर्पीज इन्फेक्शन होता है तो वो थोड़ा उग्र रूप धारण करता है। तो जैसे बच्चों को अगर जिनको अटोपिक डर्मेटाइटिस है और समझो किसी माँ बाप ने, या वो हर्पीज वायरस के संबंध में आता है, हर्पीज वायरस बोलने का मेरा मतलब है हर्पीज सिम्प्लेक्स इन्फेक्शन की मैं बात कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल, तो आ, समझो अटोपिक डर्मेटाइटिस का एक बच्चा है और माँ को होठों पर हर्पीज इन्फेक्शन आया है, तो वो बच्चे को किस ना करे या यानी अपने ग्लास में पानी पिया हुआ बच्चों को ना दे, क्योंकि ऐसे बच्चों को ये इन्फेक्शन थोड़ा उग्र रूप लेता है और थोड़ा जनरलाइज्ड भी हो सकता है, जिसे हम लोग एक्जिमा हर्पेटिकम कहते हैं।
जैसे? हम्म। हम्म।
प्लस ऐसे कुछ डिजीजेज है जिसमें अपने शरीर की प्रतिकार शक्ति कम हो जाती है, जैसे लिम्फोमास, ल्यूकेमियाज, एचआईवी वाले पेशेंट जब उनकी इम्यूनिटी कम होती है, जैसे एड्स कहते हैं, तो उनमें ये इन्फेक्शंस ज़्यादा कॉमन होते हैं। बहुत बार ऑर्गन ट्रांसप्लांट वाले पेशेंट्स जिनमें ऑर्गन रिजेक्ट ना हो, इसके लिए इम्यूनोसप्रेसेंट्स दिए जाते हैं, तो ऐसे पेशेंट्स में ये हर्पीज इन्फेक्शन कॉमनली भी होता है और थोड़ा उग्र रूप में होता है।
आपका कहने का तात्पर्य यह है कि जब अंग प्रत्यारोपण होता है तब भी ये सावधानी रखी जाती है ताकि वो उभर ना जाए।
हाँ जी। आ,
और माताओं का जैसे आपने बताया कि बच्चों को दुलार में वो प्यार करती हैं, चुंबन लेती हैं या अपना झूठा बर्तन में अगर किसी को खाना खिलाती है तो वो संक्रमित हो सकता है।
हाँ जी। आ, इसमें वापस ये डर वाली बात ये नहीं है कि जब इन्फेक्शन न हो, जब फोड़े या जख्म न हो, तब आप सब कर सकते हो, वरना क्या हो जाता है कि उस इंसान को घर वाले एकदम ही जैसे कि कभी, हाँ अभी कभी ही किस नहीं करना है बच्चे को, तो ऐसा ये नहीं है।
अलग सा मानने लगते हैं। हम्म।
जब जख्म हो, जब इन्फेक्शन हो, तब आपको ये सब सावधानियां रखनी है।
और सावधानी के बतौर यदि कोई गलतफहमी हो तो चिकित्सक की सलाह अवश्य लें।
अवश्य डरने के बजाय और अपने ही ख्याल और खास करके इंटरनेट पर ज्ञान लेने के बजाय नज़दीकी डॉक्टर से थोड़ा ज्ञान लेकर क्या देखरेख करनी है।
बिल्कुल। बिल्कुल। जैसे बात चल रही है कि हर्पीस जो सिम्प्लेक्स वाली बात है, उसमें विशेष जो सिम्टम्स होते हैं, लक्षण होते हैं, वो क्या दिखाई देते हैं शरीर पर?
जैसे मैंने कहा कि प्राइमरी इन्फेक्शन में पेशेंट्स को कंप्लेंट्स ज़्यादा होती है, जैसे दर्द होना, जलन होना, अगर पेशाब के रास्ते पर अगर हर्पीज सिम्प्लेक्स इन्फेक्शन हो तो उस समय फुंसियाँ, पानी भरे छाले, फुंसियाँ आने के पहले पेशेंट को पेशाब में जलन होना, खास करके औरतों को जिसे हम कहते हैं यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, तो ये सब तकलीफ़ें ज़्यादा होती है। अगर होठों पर ये फुंसियाँ आती है जैसे किसी फीवर के दौरान तो प्राइमरी इन्फेक्शन में मुँह में छाले होना, खाना ना खा पाना बराबर, दर्द होना, ये कॉमन है। अब जैसे जैसे ये इन्फेक्शन रिकरेंट अटैक्स में होता है तब तकलीफ़ें कम होती है, लेकिन बहुत बार खास करके जेनाइटल इन्फेक्शन वाले पेशेंट्स को जिसे हम लोग प्रीमोनिशन कहते हैं, पेशेंट को एक अंदाज़ आ जाता है कि मुझे वापस से अटैक आने वाला है, क्योंकि उसे एक दो दिन पहले थोड़ी जलन महसूस होने लग जाती है पेशाब में।
हम्म।
और वरना एक बार अटैक हो जाए तो वहाँ पर एक जगह पर पानी भरे फुंसियाँ आती है जो फुटकर उसमें छाले होते हैं और वो धीरे धीरे भर जाते हैं। बहुत बार रिकरेंट अटैक आने के बाद वो जगह पर स्कार्स दिखते हैं जो सफ़ेद निशान के रहते हैं, जो बहुत हमारे देश में, क्योंकि हम लोग कोढ़ से बहुत डरते हैं सफ़ेद, तो बहुत लोगों को होठों पर जब ये होता है उन्हें ये लगता है कि मुझे कोढ़ हो गया।
हम्म। कुष्ठ रोग हो गया।
हाँ, कुष्ठ रोग हो गया।
ये गलतफहमी होती है।
हाँ जी,
और आपने बहुत ही अच्छी तरह से विस्तार से ये बताया कि हर्पीस हो या कोई अन्य बीमारी हो, लेकिन घबराने के बजाय त्वचा रोग विशेषज्ञ से मिलकर उसकी जांच करवा लेनी चाहिए।
ज़रूर।
अच्छा, हम ये जानना चाहेंगे थोड़ा सा कि रूरल एरिया में जहाँ ग्रामीण इलाके हैं, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, तो जैसे अगर इस तरह का कोई त्वचा इन्फेक्शन होता है तो जाके बताया जा सकता है?
हाँ जी, ज़रूर बताया जा सकता है, क्योंकि ये ट्रेनिंग एमबीबीएस लेवल पर भी होती है, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि प्राथमिक सेंटर पर अगर विशेषज्ञ नहीं है तो डॉक्टर को नहीं समझेगा।
हम्म।
कोई भी सर्टिफाइड डॉक्टर इन रोगों में आ, सक्षम रहता है उसे पहचानने के लिए और उसका इलाज करने के लिए।
डॉक्टर साहब, इस तरह का कोई मरीज़ हर्पीस सिम्प्लेक्स का जो परेशान मरीज़ आपके पास आता है तो सबसे पहले चिकित्सक उसको डायग्नोस करते हैं, निदान करते हैं उसका, उसकी क्या प्रक्रिया है आपके मुताबिक?
देखिए, मोस्टली ये सब इन्फेक्शंस जो है क्लिनिकल डायग्नोसिस है, यानी एक चर्म रोग विशेषज्ञ को भले ही फिर वो फर्स्ट इन्फेक्शन है, रिकरेंट इन्फेक्शन है या ठीक होने के बाद का निशान है, वो सिर्फ एक लुक से समझ आ जाता है। कुछ और जो विशेषज्ञ होते हैं वो टेस्ट पर निर्भर करते हैं।
हम्म।
तो इसमें इम्यूनोग्लोबुलिन टेस्ट आती है, तो herpes simplex virus IgM, IgG। लेकिन हम लोग हमेशा ये आ, मानते हैं कि पेशेंट का इलाज होना चाहिए। बहुत बार पेशेंट ये सोचता है कि अगर मेरी रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई तो फिर बस वो मानसिक तौर पर इस बीमारी से ग्रस्त रहता है, भले ही उसे कहीं फोड़े फुंसी छाले नहीं आ रहे हो।
हम्म।
तो जब उसे अटैक आए उस समय आप सोचिए, वरना टेस्ट के बारे में ज़्यादा मत सोचिए। तो मैं यही कहूँगा कि ये चीज़ें क्लिनिकल डायग्नोसिस ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
बहुत अच्छी बात बताई आपने। जब प्रथम दृष्टया या पहली नज़र में, पहले लुक्स में आपको पता चल जाता है कि मरीज हर्पीस सिम्प्लेक्स का शिकार है, तो उपचार या इलाज में क्या-क्या अल्टरनेटिव हैं आपके पास?
इसमें एंटीवायरल्स आते हैं, उसकी डोजेस रहती है, पाँच से सात दिन का कोर्स रहता है। प्राइमरी अटैक पर हम लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं, जिसमें ओरल मेडिसिन भी देते हैं। रिकरेंट अटैक्स में बहुत बार जैसे पेशेंट खुद ही काफ़ी समझदार हो जाता है तो सिर्फ ट्यूब्स लगाने से भी काम हो जाता है।
अच्छा।
लेकिन मान लो किसी पेशेंट को बहुत रिकरेंट अटैक्स हो रहे हो, जैसे महीने में एक बार या महीने में दो बार, और उसे रोज़ के उसके कामकाज में तकलीफ होती है और वो मेंटली हर बार उसमें ही व्यस्त रहता है, तो एक क्रॉनिक सप्रेसिव थेरेपी करके ट्रीटमेंट रहता है, जिसमें हम एक साल तक उसे ये एंटीवायरल्स खिलाते हैं, जिससे उसे काफ़ी राहत मिलती है और ये रिकरेंस ऑफ अटैक्स बहुत स्लो हो जाता है, बहुत कम हो जाता है। वैसे भी रिकरेंट अटैक्स धीरे धीरे समय से अपने आप कम हो जाते हैं, लेकिन इसमें जैसे खास करके जेनाइटल इन्फेक्शन की मैं बात कर रहा हूँ, इसमें ये ज़रूर ध्यान रखना है कि अपना हाई रिस्क बिहेवियर उसे पेशेंट को ज़रा सुलझा लेना है।
अच्छा, ये सावधानी अवश्य रखनी चाहिए।
बिकॉज़ ऐसा नहीं है कि सिर्फ मल्टीपल पार्टनर्स से ही होता है, किसे भी ये इन्फेक्शन हो सकता है, लेकिन जब आप मल्टीपल पार्टनर्स से संबंध रखते हैं तो आपको इन्फेक्शन लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
तो इस तरह के संक्रमण ना फैलें, इससे तो अच्छा है कि यौन संबंधों में सावधानी पूरी तरह से बरतनी चाहिए और चिकित्सक की सलाह लेनी ही चाहिए।
मैं इसमें एक बात और ऐड करना चाहूँगा। वापस आजकल बहुत लोग थोड़े, जैसे हम कहते हैं कि वेल रेड रहते हैं, तो वो सोचते हैं कि मल्टीपल पार्टनर्स मतलब अगर उन लोग सावधानी रख रहे तो ये नहीं होगा।
हम्म।
तो कॉन्डोम इस्तेमाल करने से भी ये हो सकता है, क्योंकि कॉन्डोम सिर्फ आपका एक प्रमुख अंग का एक भाग कवर कर रहा है, तो जहां आपका कॉन्डोम कवर नहीं कर रहा है उस जगह पर भी ये इन्फेक्शन, तो आपका फिर ये सोचना कि मैंने तो सब सावधानियां बरती थी, वो गलत हो जाएगा।
हम्म।
तो इसके लिए ये बात ध्यान रखना ज़रूरी है कि मल्टीपल पार्टनर्स, अननोन पार्टनर्स, तो थोड़ा तो आपको अपना हाई रिस्क बिहेवियर कम करना ही पड़ेगा।
बहुत बहुत अच्छी बात बताई आपने और ये देखभाल बहुत ही आवश्यक है। डॉक्टर साहब, इसका यानी हर्पीस सिम्प्लेक्स का और गर्भावस्था का कोई खास या क्या संबंध है?
हाँ जी, इसमें दो इश्यूज है। एक, अगर प्राइमरी इन्फेक्शन किसी गर्भवती को पहले तीन महीने में होता है तो बच्चे पर बुरा असर होके इन्फेंट मॉर्टेलिटी बहुत कॉमन है, तो उनका बच्चा गिर सकता है।
हम्म। अच्छा।
एंड स्टेजेस में अगर किसी को प्राइमरी इन्फेक्शन होता है तो हम लोग ये एडवाइस करते हैं कि नॉर्मल डिलीवरी के बजाय आप सिजेरियन सेक्शन कीजिए, क्योंकि रिकरेंट अटैक्स में फिर भी बच्चे को जब वो माँ के नॉर्मल डिलीवरी के रास्ते से बाहर आता है तो रिकरेंट अटैक्स में फिर भी इन्फेक्शन लगने का चांसेस कम रहता है, लेकिन प्राइमरी अटैक जैसे मैंने कहा वो जरा थोड़ा सीवियर होता है, उस समय बच्चे को हर्पीज होना बहुत कॉमन है, हर्पीज सिम्प्लेक्स इन्फेक्शन, और उस टाइम मॉर्टेलिटी रेट काफ़ी ज़्यादा है।
हम्म।
अगर थर्टी सिक्स्थ वीक तक हम लोग को लगता है ये पेशेंट को ऑलरेडी एक रिकरेंट अटैक की केस है, तो हम लोग जैसे प्रिवेंटिव एसाइक्लोवीर खिलाना चालू करते हैं, अथवा जब पेशेंट को अक्यूट अटैक है और डिलीवरी होने वाली है, हम लोग एडवाइस करते हैं कि सीजेरियन सेक्शन से डिलीवरी कीजिए।
अच्छा, शस्त्रक्रिया द्वारा इसकी प्रसूति की जानी चाहिए।
हाँ जी।
बहुत अच्छा आपने समझा कर बताया। हर्पीस की बात चल रही है, आपने इसके दो खास प्रकार बताए थे, सिम्प्लेक्स की बात तो हम कर चुके हैं। एक वातावरण में जो चर्चा का विषय बनता है हर्पीस जोस्टर, उसके बारे में क्या आप कहना चाहेंगे कि ये लोगों में एक भ्रम भी होता है, तो वो भी आप समझा दीजिए साथ ही कि हर्पीज जोस्टर है क्या, और अक्सर ग्रामीण इलाकों में या ट्रेडिशनल ढंग से इसको एक बीमारी का नाम दिया जाता है कि जब इस प्रकार की बीमारी फैल जाती है तो उसे नागिन हो गई है, इसको नागिन का प्रभाव है, तो ये क्या है सब?
हाँ जी, आपने ये बिल्कुल सच कहा कि ये नागिन शब्द लोगों में इतना डर पैदा कर देता है कि हम लोग, जैसे मैंने आपको नाम और उपनाम के बारे में बताया कि हर्पीज बोलते से ही जोस्टर बोला नहीं, उसके पहले हर हर्पीज उनके लिए नागिन हो गया। कई लोग ऐसा सोचते हैं कि जब नागिन हो जाती है तो तब उसका सिर और पूंछ मिलने से उस समय आदमी का अंत हो जाता है।
ओहो।
पहले तो ये हर्पीज जोस्टर क्या है? हर्पीज जोस्टर एक वैरिसेला जोस्टर वायरस है जो चिकन पॉक्स पैदा करती है।
हम्म।
चिकन पॉक्स होने के बाद, जैसे मैंने कहा, ये हर्पीज वायरस ऐसी वायरस है जो हमारे नर्व टिश्यू में छुपकर रहने में सक्षम है।
अच्छा।
तो ये हमारे डॉर्सल रूट गैंग्लिया या हमारे सिर में मस्तिष्क में जो गैंग्लिया, जिसे हम लोग क्रेनियल नर्व्स गैंग्लिया बोलते हैं, उसमें छुपी रहती है। किसी कारणवश वापस रीएक्टिवेट होके नसों के द्वारा चमड़ी पर एक नस के द्वारा इन्फेक्शन करती है।
हम्म हम्म।
तब मान लो वो फेस पर होती है, जैसे मैंने क्रेनियल नर्व्स बोला, तो एक ही साइड आपके फेस का उस समय डिजीज से प्रभावित होगा।
प्रभावित होता है।
अब मान लो स्पाइनल कॉर्ड की किसी नस को पकड़ती है तो वो या तो राइट साइड पर होगी या तो लेफ्ट साइड पर होगी, एक पूरा सर्कल हो ही नहीं सकता, तो वो एक ही साइड पर होती है। तो सबसे पहले ये धारणा कि सिर और पूंछ मिलेंगे एकदम गलत है। दूसरा, ये सिर्फ एक नर्व इन्फेक्शन है। तो मान लो कुछ सीवियर डिजीज, जैसे मैंने हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस में भी कहा, जब हमारे शरीर की इम्यूनिटी कम होती है, जैसे कैंसर्स में या ऑर्गन ट्रांसप्लांट्स में या एड्स में या बहुत सीवियर डायबिटीज़ में, तो जब हमारे शरीर की प्रतिकार शक्ति कम होती है तब ये इन्फेक्शन सीवियर हो सकता है और मल्टी डर्मेटोमल, मतलब थोड़े दो तीन नसें एक साथ प्रभावित हो सकती हैं। बस इतना ही सीवियरिटी है, वरना ऐसे जीवन को कोई धोखा, ऐसी कोई सीवियरिटी नहीं है। यहाँ मैं इतना और आपको ये बताना चाहूँगा कि हर्पीज जोस्टर, जैसे मैंने कहा, एक नस के पाथ में आता है। हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस कहीं पर भी हो सकता है, जहाँ आपका वायरस ने कांटेक्ट किया, एक्सटर्नल कांटेक्ट, वहाँ हो सकता है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो एक नर्व के पाथ में आना चाहिए। तो ये एक और इन दोनों डिजीजेस के बारे में थोड़ा सा डिफरेंस है, हाँ, खास है।
अच्छा। ये अंतर ख़ास है। अच्छा, जैसे किसी को हर्पीज जोस्टर हो जाता है, या इन्फेक्शन हो जाता है, ये संक्रमण लग जाता है, तो वो कैसे होता है ये तो आपने बता दिया, लेकिन लक्षण क्या हैं इसके? क्या दर्द होता है या क्या उठता है या शुरुआती उसके लक्षण क्या होते हैं?
हाँ जी, तो जैसे मैंने कहा, पहले तो हम लोग ये देखते हैं कि किस डर्मेटोम में, मतलब किस पाथ में है, तो हम लोग उस अंदाज से कौन सी नर्व को अफेक्ट कर रहा है वो एक अंदाज़ा लेते हैं।
हम्म।
तो उस पाथ में पेशेंट्स को फुंसियाँ आना, वैसे ही हर्पीज सिम्प्लेक्स जैसी, लेकिन इस बार बहुत सारी जगह पर फुंसियाँ आना, उस समय फुंसिया के समय दर्द होना, जलन होना, बेचैनी होना, और जब वो फुंसियाँ फूटती है तो थोड़े जख्म होना। अब ये जब ठीक होता है, जैसे समझो सात से चौदह दिन लग सकते हैं दवा के साथ ये जख्म और ये फुंसियाँ बैठने में, तो उसके बाद भी कुछ पेशेंट्स को थोड़ा दर्द महसूस होते रहता है।
हम्म।
तब एक महीने से मान लो छः महीने तक अगर ये दर्द चलता है तो हम इस सिचुएशन को पोस्ट हर्पेटिक न्यूराल्जिया कहते हैं।
जो ये पोस्ट वाली बात बताई, इसके बारे में आप बताइए ना कुछ विस्तार से।
हाँ ज़रूर। हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस में मैं बोल रहा था कि छाले ठीक होने के बाद पेशेंट नॉर्मल है, तो वैसे यहाँ पर सब जख्म ठीक होने के बाद, सब कुछ ठीक होने के बाद भी, क्योंकि मैंने कहा ये एक नर्व के रास्ते से आता है, तो नर्व्स थोड़ी सेंसिटिव हो जाती है, तो उसमें एक ठीक होने के बावजूद वो पाथ में, वो नर्व के जगह पर पेशेंट को दर्द, जलन या थोड़ी बेचैनी रह जाती है जो बार बार में महसूस होती है। तो जब ये माइल्ड होता है, हम लोग हमेशा पेशेंट को सांत्वना देते हैं, एनकरेज करते हैं और बोलते हैं इग्नोर कीजिए। इग्नोर करने से ही इसका बेस्ट इलाज है। अगर पेशेंट दिन भर इसके बारे में सोचता रहे और ग्रस्त रहे इस, इस विचार से कि ये क्यों दुख रहा है, क्यों दुख रहा है, तो ये दर्द लंबा ही चलता है। और अगर बहुत दर्द हो या बहुत लंबा चले तो इसके भी कंट्रोल करने के काफ़ी दवाइयाँ आती हैं, तो हम लोग इसको मैनेज कर सकते हैं। लेकिन माइनर पेन को इग्नोर करने से ही इसका इलाज है।
अच्छा, इसमें हम ये जानना चाहेंगे कि जब शुरुआत में थोड़ी सी फुंसियाँ जैसा उठता है और जो गुलाबीपन होता है, तो ये अपने क्लाइमैक्स पर आकर बिल्कुल पराकाष्ठा पे आती बीमारी, तो क्या कालिख हो जाती है वहाँ पर, काले धब्बे से पड़ जाते हैं?
हाँ जी, जब हर्पीज जोस्टर खास करके जब ठीक होता है, अक्सर वहाँ पर निशान या स्कार्स रह जाते हैं। तो इसके लिए आवश्यक है कि बेस्ट हो कि आप पहले 24 घंटे में या 48 घंटे में इलाज शुरू कीजिए, ताकि जैसे आपने कहा क्लाइमैक्स पर आती है तो उसका सीवियरिटी कम हो।
हम्म।
तो इसमें भी वैसे ही एसाइक्लोवीर नाम के दवाइयाँ आती है, थोड़ी डोज ज़्यादा रहती है, लेकिन आप किसी भी चिकित्सक से मिलेंगे, खास करके चर्म रोग विशेषज्ञ से, तो इलाज अच्छा होता है, इलाज पूरा होता है, ज़रा भी डरने की, घबराने की बात नहीं है।
जी।
यहाँ तक कि मैं herpes simplex versus herpes zoster में ये आपको फ़र्क बताना चाहूँगा। हर्पीज जोस्टर एक बार होता है, हर्पीज सिम्प्लेक्स इन्फेक्शन बार बार हो सकता है, जैसे मैंने कहा रिकरेंट अटैक्स।
अच्छा।
तो ये डरना ही नहीं है, जब जितना डर हर्पीज जोस्टर के साथ अटैच्ड है उतना इस बीमारी को डेंजर नहीं समझना है।
अच्छा, हर्पीज जोस्टर में एक बात हमें और पूछना है आपसे, क्या किसी अ, मरीज के प्राइवेट पार्ट्स पे सूजन भी आ सकती है इससे?
हर्पीज जोस्टर में अगर उस नर्व को, जैसे उस जगह पर इन्फेक्शन हुआ तो आ सकती है, वरना हाँ अटैक हुआ तो, वरना आपको अटैक चेस्ट रीजन पर है तो प्राइवेट पार्ट पर कुछ नहीं होगा।
अटैक हुआ तो?
लेकिन इसमें किस नर्व को इन्वॉल्वमेंट हो रहा है उस हिसाब से उसके सिम्टम्स होते हैं।
हम्म।
अब मान लो अपेंडिक्स एरिया में अगर राइट साइड में आ, आपको दर्द उठ रहा है, तो बहुत बार ऐसा भी हुआ है कि दर्द इतना हुआ कि सर्जन ने ऑपरेशन कर दिया ये सोच के कि हर्पीज है, और ड्रेसिंग के वक्त हर्पीज जोस्टर के फफोले आए, तो ये सर्जन की गलती नहीं, ऐसा होता है कि दर्द पहले से चालू हो गया और इतना बेइंतहा दर्द था कि अपेंडिक्स की गलती हो सकती है, लेकिन ड्रेसिंग के वक्त हर्पीज जोस्टर के प्रमाण के चिन्ह सामने आते हैं और हमें पता चलता है ये तो हर्पीज का दर्द था।
डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही अच्छी जानकारी दी, सारे भ्रम भी दूर किए। हर्पीज जोस्टर ठीक होने के बाद भी जो दर्द होता है उसकी समस्या के बारे में भी आपने बताया कि इसके विचार को निकालकर अपने काम में जुटें और अपनी इम्यून सिस्टम को मजबूत करें।
मजबूत करिए।
डॉक्टर साहब, जब आप स्टूडेंट थे तब मुझे याद है कि कहीं ना कहीं मुहासों की या एक्ने की समस्या से परेशान हुए या नहीं आप?
ज़रूर, आपने एकदम सही आ, समय पर सही टॉपिक छेड़ा है।
ये मुहासे जो है किशोरावस्था में बच्चों को बहुत परेशान करते हैं कि मुहासे दरअसल है क्या?
पहले तो मैं ये बताता हूँ, जैसे आपने स्टूडेंट अवस्था का कहा, अक्सर नाइन्थ टेंथ जब स्टूडेंट का सबसे ज़्यादा फॉर्मेटिव ईयर रहता है उस समय इसका अटैक ज़्यादा होता है। और इसमें जो सोशल एम्बेरसमेंट, जो मानसिक तनाव पिंपल से बच्चों में होता है, वो काफ़ी यानी उसके करियर को भी अफेक्ट कर सकता है, क्योंकि वो बाहर कहीं निकलना नहीं चाहते, वो काफ़ी उस बारे में ही सोचते हैं, तो अपनी स्टडीज़ पर कंसंट्रेट नहीं करना चाहते।
जी।
तो इसके लिए ज़रूर इसका इलाज सही ढंग से होना चाहिए ताकि इसके निशान और खड्डे न रह जाए। इसका मेन कारण है, जैसे मैंने कहा, हार्मोन चेंजेस, क्योंकि ये किशोर अवस्था में ज़्यादा होता है। लेकिन अब यही सोचना कि किशोर अवस्था में ही होता है ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि बहुत बार ऐसे बुज़ुर्ग या मिडिल एज लोग आते हैं जो 40 की उम्र में या जो कभी-कभी 60 की उम्र में आते हैं कि मुझे कभी भी किशोर अवस्था में पिंपल्स नहीं हुए तो अब कैसे हो रहे हैं।
हम्म।
तो हार्मोन चेंजेस कभी भी हो सकते हैं।
ओके।
दूसरा, इसका बहुत कॉमन कारण है कि तरह तरह के क्रीम, साबुन, तेल लोग अपने आप से लगाते रहते हैं या एडवर्टाइजमेंट्स देख के लगाते रहते हैं।
जी।
तो जितना हो सके कोल्ड क्रीम्स या कुछ भी मेकअप की चीज़ें, बहुत सारी ऑयली सनस्क्रीन्स होती है, तो ऐसी चीज़ें न लगाएँ जिनसे पिंपल्स पैदा हो सकते हैं। बहुत लोग पार्लर में जाते हैं ये सोच के कि उससे मेरा इलाज हो जाएगा, तो क्लीन अप्स करवाने से अक्सर देखा गया है कि पिंपल्स ज़्यादा बढ़ते हैं। तो क्लीन अप पिंपल्स का इलाज नहीं है। जितना आप फेशियल्स करते हैं या और पार्लर प्रक्रिया करते हैं, पिंपल्स बढ़ते हैं उनसे। तो जिनकी स्किन सेंसिटिव हो उन्हें ज़्यादा चीज़ें इस्तेमाल भी नहीं करनी चाहिए। डॉक्टर से लिखवा कर जो उन्हें सूट करे, जो उनकी सेंसिटिव स्किन के अनुकूल हो, वैसी दवाइयाँ करनी चाहिए, वैसी चीज़ें इस्तेमाल करनी चाहिए।
हम्म।
बहुत बार फिर से आ, लोग ये होममेड रेमेडीज़ में बहुत विश्वास करते हैं, जैसे मुल्तानी मिट्टी, चंदन, बेसन, पपैया का पैक या जो फ्रूट खाने लायक हो उसके लगाने की कोशिशें करते हैं, तो ऐसी चीज़ों से भी मुहासे बढ़ती है। तो ये
क्योंकि त्वचा के रोम छिद्र बंद हो जाते हैं।
अथवा वो ज़्यादा जैसे मैंने कहा कि यानी हम लोग एक वर्ड यूज़ करते हैं कॉमेडोजेनिक, यानी बहुत सारी चीज़ें पिंपल्स पैदा करने की क्षमता रखती हैं लगाने से।
हम्म। अच्छा डॉक्टर साहब, एक कहा जाता है अक्सर कि बच्चों का पेट साफ नहीं होता या डेंड्रफ हो गया है, खान पान ठीक नहीं है, तो ये थोड़ा विस्तार से हम जानेंगे कि दरअसल क्या ये भी एक सच है कि पेट साफ ना होने से?
नहीं जी, ज़रा भी ये सच नहीं है, लेकिन हमारा देश एक खान पान वाला देश है, तो हर चीज़ें जो हमें सबसे ज़्यादा पसंद है हम उसमें ही ज़्यादा ऐप देखना ढूँढने लग जाते हैं कि ये खाने से तो नहीं हुआ, ये खाना खाने के बाद वो चीज़ साफ़ नहीं हुई तो उससे तो नहीं हुआ।
क्या बात है।
तो इसका खाने से भी संबंध नहीं है, इसका कॉन्स्टिपेशन से भी संबंध नहीं है। अक्सर एक और गैर मान्यता है हमारे यहाँ कि अंदर की गर्मी बाहर निकल रही है, तो इसका कुछ भी गर्मी से भी कोई इंटरनल हीट जिसे कहते हैं कोई लेना देना नहीं है।
हम्म हम्म। अच्छा।
एक और बड़ी समस्या है जो हमारे देश में डैंड्रफ, इंसान अपने आप ही डायग्नोस कर लेता है कि मुझे डैंड्रफ है और फिर उसके कारण मेरे मुहासे हो रहे हैं, बाल गिर रहे हैं, तो डैंड्रफ से भी इसका कोई संबंध नहीं है।
बालों में रुसी हो जाना मतलब खुद ही तय कर लेते हैं।
हाँ, मैं ये सिंपल चीज़ बताता हूँ हर पेशेंट को, scaling is not equal to dandruff.
हम्म।
तो जहाँ आपको भूसी दिखी, हर चीज़ डैंड्रफ होती तो डैंड्रफ का इंसिडेंस इतना हाई होना चाहिए जो वन टू टू परसेंट ही है हमारे पॉपुलेशन में। जो कॉमनली स्केलिंग के कारण होते हैं वो ड्राइनेस होती है, और जब आप उस ड्राइनेस को डैंड्रफ बोलते हो, you end up using more stronger products which are actually meant for dandruff.
जी।
तो जैसे आप स्ट्रॉन्ग शैम्पूज यूज़ करना चालू कर देते हो, आप तेल लगाना बंद कर देते हो, तो ये ड्राइनेस और बढ़ जाती है। तो 99 परसेंट जो अपने आप डायग्नोस करते हैं कि मुझे डैंड्रफ है, एक्चुअली उनको ड्राइनेस है।
हम्म।
तो उनको माइल्ड शैम्पूज और ज़्यादा तेल लगाने से वो भूसी ठीक हो सकती है, लेकिन वो उसको डैंड्रफ समझ के और बढ़ाते रहते हैं।
हम्म।
तो ऐसी चीज़ से पिंपल्स नहीं होते हैं।
डॉक्टर साहब, ये भी हम जानना चाहेंगे, कुछ बच्चों की आदतें हमने देखी हैं कॉलेज गोइंग कि पिंपल्स हो गए हैं और ज़रा से बढ़ते हैं तो उनको वो नाखून लगाकर छील लेते हैं, तो दोबारा देखा गया है कि उसमें और बढ़ोतरी हो जाती है।
हाँ जी, बढ़ोतरी से ज़्यादा जब आप पिंपल्स फोड़ते हैं तो निशान ज़्यादा होते हैं और खड्डे पड़ने की शक्यता बढ़ती है।
हम्म।
तो पिंपल्स को हाथ नहीं लगाना चाहिए, उसके लिए बिल्कुल साइंटिफिक ट्रीटमेंट है, टाइम टू टाइम ट्रीटमेंट करना चाहिए। और कुछ बातें हैं जो हर पेशेंट को याद रखनी चाहिए, जैसे कि ये तो हमने चर्चा कर ही ली कि बाहर की चीज़ें या घर गुती इलाज मत करिए, ज़्यादा जैसे फीमेल्स के लिए ज़्यादा पार्लर विजिट्स मत कीजिए, अग्रेसिवली फेस नहीं धोना है। अब सबको ये एक और सोच है कि मेरी स्किन बहुत ऑयली है, तो आप जितना धोएंगे उतनी ड्राई होगी, उतने और पिंपल्स होंगे, तो ज़्यादा फेस नहीं धोना चाहिए। और इसका इलाज लंबा है, इसका कोई कोर्स नहीं है। इट इज़ नॉट कि दो तीन महीने का कोर्स हो गया, अच्छा हो गया और बंद कर दो, ये एक उम्र के हिसाब से है। तो आपको ये इलाज मेंटेनेंस थेरेपी पर चालू रखना है। बिल्कुल आपका चेहरा ठीक हो तो भी थोड़ा बहुत चालू रखना है ताकि रिकरेंस ना हो।
लेकिन इलाज जो है चिकित्सक के परामर्श के साथ किया जाना चाहिए।
तो साइंटिफिकली होगा। आपने एक ऐड सुन लिया या किसी केमिस्ट ने बोल दिया या तो सिर्फ एक ट्यूब या एक गोली जितना ट्रीटमेंट नहीं है, काफ़ी साइंटिफिक ट्रीटमेंट है। अगर आपके पास सुविधा है किसी का ओपिनियन लेने की तो फिर क्यों उसे छोड़कर हम अपना इलाज खुद क्यों करें।
ये तो भाई समझने वाली बात है दोस्तों, खासतौर से युवा दोस्तों को हम कहना चाहेंगे सेल्फ मेडिकेशन की ओर विज्ञापनों के चक्कर में ना पड़ते हुए चिकित्सक की बात मानिए और इस तरह का पूरा इलाज आपको करना चाहिए। लेकिन एक त्वचा रोगों की जो बात चल रही है उसमें सोराइसिस के बारे में हमने बहुत सुना है, बहुत चर्चा सुनी है, तो आप क्या कहेंगे इसके बारे में? सोराइसिस क्या है?
हाँ जी, ये बहुत कॉमन स्किन डिजीज़ है और चर्चा आपने इसलिए बहुत सुनी है क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट्स देते रहते हैं, क्योंकि ये आज एक बिजनेस भी बन चुका है।
हम्म।
तो मेरा सबसे पहले आपके माध्यम से यही एक उपदेश रहेगा कि हर पेशेंट को do not follow advertise treatments, क्योंकि पहले उसकी ऑथेंटिसिटी जांच लेनी है आपको कि ये सच में सही है कि नहीं। एक और, do not accept claims of complete cure. बहुत सारे पथीज है जो ये बोलते हैं कि हमारे ट्रीटमेंट में इसका जड़ से इलाज है। तो अगर कोई आपको ऐसा झांसा देता है तो या तो वो खुद अज्ञानी है या तो वो आपको क्लियर आपको बेवकूफ़ बना रहा है। सोराइसिस एक ऐसा चर्म रोग है जो बार बार हो सकता है। हाँ, किसी के इलाज से वो एक लंबे रेमिशन पीरियड में जा सकता है, उस दौरान आपको अटैक न आए फिर से सोराइसिस का, लेकिन वापस ज़रूर हो सकता है। तो ये किसी को बोल देना कि इस इलाज से पूरा क्योर हो जाता है, वो एक गलत बात है। बहुत बार ये जो दूसरे पथीज है जो ऑथेंटिक नहीं है, तो जब वो अपने खुद के पाउडर देते हैं या खुद का कुछ इलाज करते हैं जिसमें कुछ लेबल नहीं है, उन्होंने खुद ने इन हाउस बनाया है, उसमें बहुत बार हैवी मेटल्स और स्टेरॉइड्स की मात्राएं पाई जाती है।
हम्म।
तो इसलिए आप जाइए जहां आपकी श्रद्धा आपको ले जाती है, लेकिन बी केयरफुल, इतना बस ध्यान रखिए।
ये कैसे होता है सोराइसिस?
ये सोराइसिस, इसका कोई कारण नहीं है, ये आपकी चमड़ी का स्वभाव है कि आपके स्किन के सेल्स कितने फास्ट मल्टीप्लाई करते हैं। तो जब वो इतने फास्ट मल्टीप्लाई करते हैं कि वो स्किन शेल्स सेल्स शेड नहीं हो सक पाते, तो वो स्केल्स के रूप में जमा हो जाते हैं और तब चमड़ी से छिलके निकलते हैं।
हम्म। अच्छा।
ये बेसिक इसका आपको ध्यान रखना है, या इसका मेन पेशेंट के तौर पर आप उसका क्या केयर ले सकते हैं कि अपनी स्किन को ड्राई मत होने दीजिए। जितना हो सके दिन भर तेल या कोई ना कोई कोल्ड क्रीम या वैसलीन लगाते रहिए। जितनी स्किन ऑयली रहेगी उतनी खुश्क त्वचा में से स्केलिंग कम होगी।
अच्छा, कई इलाके ऐसे हैं जहाँ बहुत सारी नमी होती है और स्किन ऑलरेडी नमीदार होती है, वो ऑयलिश ऑलरेडी होती है, तो वहाँ भी इसकी आवश्यकता होती है क्या?
हाँ जी, because psoriasis में जैसे टोपोग्राफी यानी जैसे ज्योग्राफिकल रीजन से ज़्यादा फ़र्क नहीं होता, जहाँ ज़्यादा ठंड है उधर थोड़ा सा सोराइसिस की मात्रा ज़्यादा हो सकती है। मॉइस्चराइज़र आप कहीं पर भी हो, आपको ज़रूरी है, सोराइसिस का केस है तो लगाना बहुत ज़रूरी है।
बहुत अच्छी बात बताई आपने। और पेशेंट्स को क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए सोराइसिस अगर हो गया है तो आप क्या बताना चाहेंगे?
हाँ जी, जैसे पहली सावधानी मैंने कहा be sure about your doctor, आप जिसके पास जाते हैं। सेकंड मैंने कहा कि ड्राइनेस नहीं होनी चाहिए, तो ऐसे काम मत कीजिए जिससे चमड़ी का मॉइस्चर और कम हो जाए। तो साबुन माइल्ड लगानी चाहिए, ज़्यादा धोना नहीं चाहिए, नहाने का समय छोटा रखना चाहिए, जैसे बहुत समय लोग आधे घंटे तक नहाते रहते हैं, वैसे नहीं करना चाहिए। रेगुलर मॉइस्चराइजर्स लगाते रहना चाहिए। बैठे बैठे चमड़ी के छिलके नहीं निकालने चाहिए, क्योंकि ये एक आदत बन जाती है कि जितना हम खुजाते हैं उतना उन्हें मानसिक तौर पर थोड़ा अच्छा लगता है। जितना सोराइसिस में हम इंजरी करेंगे उतना सोराइसिस बढ़ता है, स्केलिंग बढ़ती है, तो खुजाना कम चाहिए।
हम्म।
हर साइकोसोमैटिक डिजीज़ में हम कहते हैं कि स्ट्रेस से बढ़ता है, तो ज़रूर हैप्पी गो लकी नेचर रखिए, सोच विचार कम कीजिए।
अच्छा, एक बात हमने कहीं पढ़ी थी कि पूरे शरीर पर न होकर कई बार शरीर के कुछ खास या विशेष अंगों पर ही होता है सोराइसिस, क्या कहेंगे आप?
इनफैक्ट ये सबसे कॉमन प्रेजेंटेशन है। पूरे अंग वाला प्रेजेंटेशन कम पाया जाता है कंपेयर टू लोकलाइज सोराइसिस।
हम्म।
तो जैसे सिर्फ हाथों में जब सोराइसिस हो, यही जो जो बातें सिखाई, लेकिन इन एडिशन जैसे गृहिणी को, हाउसवाइफ को हो, तो उनका पानी का काम अक्सर ज़्यादा ही होता है, तो उस समय वो ग्लव्स पहन के काम करें तो उसमें जितना पानी साबुन का कांटेक्ट कम होगा उतनी ड्राइनेस कम होगी, उतने चीरे कम पड़ेंगे उंगलियों में और दर्द कम होगा।
हम्म।
तो पानी साबुन से बचना है। अब यही सोराइसिस अगर तलवों में हो जाए तो आपको नरम चप्पल जूते पहनने चाहिए, आपको नंगे पैर घर में भी हो सके तो नहीं चलना चाहिए। नरम चप्पल जूतों से क्रैक्स कम पड़ेंगे और आपको जैसे कहा वैसलीन बार बार लगाते रहना चाहिए।
हम्म।
सोराइसिस सिर में हो तब इसे डैंड्रफ समझ के खुद उपचार नहीं करना चाहिए, because जैसे मैंने समझाया डैंड्रफ समझेंगे तो you will end up taking the advice कि तेल नहीं लगाना है, you will end up using strong shampoos. Common presentation रूसी का सिर में सोराइसिस है कंपेयर टू डैंड्रफ, तो ऐसे समय आपको तेल ज़रूरत से ज़्यादा लगाना है, आपको माइल्ड शैम्पूज वापरनी है।
ये बात बहुत ही अच्छी बताई डॉक्टर साहब आपने कि कई लोग इस बात को समझ लेंगे कि शुष्कता या रुक्षता जो होती है त्वचा की, वो इसका मुख्य कारण बन सकती है।
हाँ जी,
और ऑयलिश थोड़ा रहें, तेल लगाएं, और जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया, लेकिन डॉक्टर साहब मुख्य जो उपचार हैं उसके अल्टरनेटिव क्या हैं, वो विकल्प क्या हैं?
बहुत इलाज है। जब लोकलाइज्ड होता है, जब थोड़े जगह में होता है तब टॉपिकल ट्रीटमेंट होता है, वरना काफ़ी इतना रिसर्च हुआ, इतनी दवाइयाँ हैं, काफ़ी सिस्टमिक थेरेपीज़ है। आजकल इसके लिए थोड़े इंजेक्शन्स भी निकले हैं जिसे हम बायोलॉजिक्स कहते हैं। एक और ट्रीटमेंट का मार्ग है जिसे हम नैरो बैंड यूवीबी फोटोथेरेपी बोलते हैं।
हम्म।
तो ये काफ़ी मदददायक ट्रीटमेंट है, लेकिन कोई भी एक ही ट्रीटमेंट एक ही पैरामीटर पर चलता रहे ऐसा नहीं है। सोराइसिस में ट्रीटमेंट बदली होते रहते हैं। सोराइसिस में हमें हम लोग जैसे कहते हैं रोटेशनल थेरेपी, आज जो आपको काम आ रहा है वो शायद कल ना आए, तो हमें ट्रीटमेंट समय समय आपकी ज़रूरत अनुसार बदली करने पड़ते हैं। तो इसके लिए फिर से सलाह है कि आप ये जान ले आप किस डॉक्टर के पास जा रहे हैं।
अच्छा, जहाँ तक एक हाइजीन का सवाल है, कॉमन हाइजीन, उसमें वस्त्रों की बात करें, कई बार धुले वस्त्र ना होते हैं, एक ही वस्त्र को रिपीट किया जाए तो त्वचा पर विपरीत प्रभाव हो सकता है क्या?
हाँ जी, सौ टक्का। और आपने ये जैसे प्रश्न बहुत अच्छे समय पर पूछा, क्योंकि आज के समय में हम सबसे कॉमन जो बीमारी देख रहे हैं त्वचा रोग में वो फंगल इन्फेक्शंस।
हम्म।
तो ये त्वचा रोग पर जब फंगस हो जाए तो इसमें दोनों बातें इंपॉर्टेंट हैं। ज़रूरत से ज़्यादा साबुन और पानी का प्रयोग से भी जैसे जांघों में, बगल में फंगस इन्फेक्शन हो सकता है, अथवा साफ सफाई न रखने के वजह से भी, जैसे कॉलेज स्टूडेंट्स खास करके हॉस्टल में एक ही जीन्स एक एक दो दो महीने पहन लेते हैं तो डेफिनेटली उससे फंगस ज़्यादा होता है।
डॉक्टर साहब, बहुत ही विस्तार से आपने समझाया और काफ़ी सारे भ्रम भी दूर किए। डॉक्टर साहब, यहाँ मेरे दिमाग में एक प्रश्न आया है कि हम जो वस्त्र पहनते हैं, कई बार कारणवश यात्रा में होते हैं या कई बार रिपीट हो जाता है वस्त्र, बिना धुले वस्त्र अगर पहन लेते हैं, तो क्या उससे भी फर्क पड़ता है सोराइसिस पर?
सोराइसिस पर तो नहीं पड़ता है, लेकिन वस्त्र का मेन कनेक्शन एक और आज के समय में जो बहुत कॉमन हम लोग देख रहे हैं फंगस इन्फेक्शन, इस पर बहुत ज़रूरी पड़ता है।
हम्म। अच्छा।
तो जैसे बहुत ज़्यादा टाइट या जाड़े कपड़े या सिंथेटिक कपड़े पहनने से फंगस बहुत कॉमनली हो सकता है, या जैसे आपने कहा कि न धुले वाले कपड़े ज़्यादा पहनने से, तो जैसे बच्चे लोग हॉस्टल में जीन्स एक एक दो दो महीना पहन लेते हैं, तो इससे बहुत कॉमन केसेस में चमड़ी पर फंगस इन्फेक्शन हो जाता है।
यहाँ पर बहुत ही अच्छा ये आपने पॉइंट उठाया है कि त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन के जो केसेस है कॉमन रूप से दिखाई दे रहे हैं, कई मरीज आपके पास आते होंगे, तो पेशेंट को क्या करना चाहिए?
आपने जैसे सही कहा कि कई पेशेंट्स आ रहे हैं और आजकल इतने कॉमनली फंगस इन्फेक्शन के केसेस हैं, उसमें हमारी दिक्कतें ऐसी हो रही है कि रेजिस्टेंट टू ट्रीटमेंट, मतलब हम लोग बेस्ट से बेस्ट भी दवाइयाँ देते हैं तो भी उसका असर नहीं हो रहा है। तो मेरी समझ में इसके कई कारण हैं।
हम्म।
पहला कारण सेल्फ मेडिकेशन, तो इसमें पेशेंट सही समय पर चिकित्सक के पास नहीं आता है। इसमें आ, पहले वो या तो केमिस्ट से अपनी नॉलेज के अनुसार ट्यूब ले लेता है या केमिस्ट खुद अपनी नॉलेज अनुसार ट्यूब दे देते हैं, या फिर कभी सही डॉक्टर के पास नहीं पहुंच पाता है तो रॉन्ग दवा देने से, रॉन्ग एप्लीकेशंस, खास करके मैं ये आज इस प्लेटफॉर्म पर बोलना चाहूँगा, स्टेरॉइड मिक्स्ड ट्यूब्स न लगाए फंगस पर। फंगस पर स्टेरॉइड लगाने से वो इन्फेक्शन जाता नहीं है, मामूली आपको खुजली में राहत होती है लेकिन वो इन्फेक्शन अंदर ही अंदर फैलते रहता है, प्लस साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं।
हम्म। हम्म।
अपने आप से इलाज मत कीजिए, एक चिकित्सक से सही इलाज लीजिए, सही समय के लिए इलाज लीजिए। अब होता क्या है, पेशेंट की दस दिन में खुजली ठीक हो गई, वो इलाज खुद ही ब खुद बंद कर देता है, चिकित्सक के बताने के बावजूद कि एक दो महीने इलाज चलेगा। तो जल्दी इलाज बंद करने से वो फिर से पनपता है, बाकी सब फैमिली मेम्बर्स को अफेक्ट करता है। तो इसमें ये बताना ज़रूरी है कि एक ही समय पर जितने भी घर में लोगों को इन्फेक्शन है, सबको एक साथ ट्रीटमेंट लेना चाहिए। इसमें होता क्या है, एक व्यक्ति को हमने इलाज दिया, जब तक वो ठीक होने आता है उसी घर से दूसरा व्यक्ति आता है, तो ऐसे एक के बाद एक करने से वो पहले व्यक्ति को फिर से ये इन्फेक्शन पकड़ लेता है।
हम्म।
तो एक ही समय पर इन्फेक्शन ठीक करना चाहिए सबको।
अपने तौलिए नैपकिन अलग रखने चाहिए, जिनको फंगस इन्फेक्शन है, हो सके तो उनके कपड़े अलग धोने चाहिए।
देखिए, ये तो आपने बहुत ही कॉमन बातें बताई जो कि रोज़मर्रा की बातें हैं और इन्हीं का ध्यान न रखने से बीमारी ज़्यादा फैल जाती है। डॉक्टर साहब, ये यहाँ जानना चाहेंगे कि शरीर के कुछ खास अंग हैं या कहीं भी फंगल इन्फेक्शन हो सकता है?
ज़्यादातर जोड़ों से चालू होता है, जैसे बगल में, कमर में, जांघों में। अब आपने सही समय से इलाज नहीं किया या गलत इलाज किया तो वो फैलते रहता है। और यही मैं कह रहा था, आजकल बहुत कॉमनली यहाँ तक कि पूरे पूरे शरीर पर लोग फंगस लेकर आते हैं हमारे पास। बहुत बार फंगस इन्फेक्शन सिर में हो सकता है, नाखूनों पर हो सकता है, तो उसकी भी दवाइयाँ रहती है। लेकिन अब वापस नाखूनों में इलाज लंबा चलता है। तो आपने मान लो जैसे मैंने एक दो महीने का आपको समय बताया, आपने चमड़ी ठीक कर ली लेकिन आपके नाखून पूरी तरह से ठीक ना हुए,
अच्छा। बहुत अच्छी बात बताई आपने कि नाखूनों का भी आपने ज़िक्र कर दिया। वाकई में ये बहुत गंभीर अवस्था कई बार देखने में आती है। और अब हमारे पास समय इतना बचा है कि आपसे ये जानना चाहेंगे कि विरोधी आहार कई बार खाने में आ जाते हैं, तो वो आपकी नज़र में क्या है कि उससे भी त्वचा इन्फेक्शन हो सकते हैं?
तो ऐसा कुछ नहीं है। आप सब चीज़ खाइए, खुश रहिए, सोच विचार कम कीजिए और त्वचा रोग अगर है तो उसका उपचार सब मौजूद है। आप अपने तौर पर इससे हो गया उससे हो गया सोच के अपना आ, सोच विचार से रोज़मर्रा का जीवन खराब मत कीजिए।
चलते चलते हम आपको धन्यवाद देना चाहेंगे विविध भारती की ओर से और विविध भारती के सुनने वालों की ओर से। आपने अपना समय दिया और त्वचा रोगों पर चर्चा की। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। Thank you so much.
तो दोस्तों, ये थी मुलाकात मुंबई के सुप्रसिद्ध त्वचा रोग विशेषज्ञ डॉक्टर Ajay kedia से। विषय था त्वचा रोगों पर चर्चा। आज के कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग दिया प्रदीप शिंदे ने। कार्यक्रम की संयोजिका और प्रस्तुतकर्ता अनीता वेस्ली पटेल। अब दीजिए इस प्रोग्राम से अपने दोस्त राजेंद्र त्रिपाठी को इजाजत। नमस्कार।